हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे कुछ सिंपल ट्रिक्स की जिससे हम Homotopic और हेटेरोटॉपिक लिगेंड्स को आइडेंटिफाई कर पाएँ। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Homotopic Ligands की। हमने तीन क्राइटेरिया की बात की थी, एडिशन क्राइटेरिया, सब्स्टिट्यूशन क्राइटेरिया और सिमेट्री क्राइटेरिया। बट अभी हम देखेंगे कि हम एक्सिस की हेल्प से बहुत इजीली आइडेंटिफाई कर पाएँगे कि हमारे जो प्रोटॉन्स या एमी ग्रुप्स या पीएच ग्रुप्स का पेयर है वो Homotopic है या हेटेरोटॉपिक। तो सबसे पहले हम Homotopic की बात करेंगे कि प्रोटॉन्स जो है वो इंटरचेंज करते हैं बाया सी टू एक्सिस। यदि ऐसा है तो वो प्रोटॉन्स जो हैं वो Homotopic होंगे। बट यदि सी टू एक्सिस नहीं है तो उस केस में हम प्लेन ऑफ सिमेट्री देखेंगे, पी ओ एस। यदि आपका मॉलिक्यूल जो है उसमें रिफ्लेक्शन हो रहा है, रिफ्लेक्ट हो रहे हैं दोनों हाइड्रोजन और एम ई बाय पी ओ एस, तो वो Enantiotopic होंगे, और यदि वो बाइसेक्ट हो रहे हैं तो वो Diastereotopic होंगे। इन तीनों चीज़ों को हम आप कुछ एग्जाम्पल से डिस्कस करेंगे ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। सबसे पहला मॉलिक्यूल मैंने ये लिया है, यहाँ आप देख सकते हैं ये C S three, C S three, H और एच। यहाँ हमको इजीली पता चल पा रहा है कि यदि हम इसका एक एच रिप्लेस भी कर देंगे तो भी हमारा सेम एनवायरनमेंट रहेगा, तो Homotopic है। बट यहाँ हम इसको सी टू से ही समझेंगे। आप सी टू एक्सेस अप्लाई करेंगे तो ये एच इधर चला जाएगा, ये एच इधर, ये सी एस थ्री इधर और ये सी एस थ्री इधर। तो आप देख सकते हैं there will be no change, C two axis से मॉलिक्यूल सेम ही आ रहा है, डेट्स वाई ये Homotopic होगा। यहाँ पे हम सेकंड मॉलिक्यूल ले रहे हैं। जब हम इस पे सी टू एक्सिस लगाएँगे तो आप देख सकते हैं हाइड्रोजन तो सेम अपनी जगह पे आ रहे हैं, बट सी एस थ्री इधर चला जाएगा और ओ एच इधर आ जाएगा। मीन्स यहाँ पे सी टू एक्सिस नहीं है। तो अब हम यहाँ पे प्लेन ऑफ सिमेट्री लगाएँगे। ये प्लेन हमने लगाया तो ये दोनों एच एक दूसरे का रिफ्लेक्शन क्रिएट कर रहे हैं, इसका मतलब ये Enantiotopic है। मीन्स जब रिफ्लेक्शन क्रिएट होगा, रिफ्लेक्शन के आमने सामने दिखाई दे रहे हैं हमको प्लेन के, then it should be Enantiotopic. Now अब हम नेक्स्ट एग्जाम्पल की बात करेंगे। यहाँ पे आप एक एग्जाम्पल देख रहे हैं, ये एक साइक्लो, साइक्लोब्यूटेन है। यहाँ पे आपका एक सी एल है और हाइड्रोजन है। ये एच ए और एच बी में हमको रिलेशन फाइंड आउट करना है। अब आप देख सकते हैं कि यदि इसमें मैं सी टू एक्सिस लगाऊँगी तो आप देख सकते हैं यदि मैं इसको घुमाऊँगी तो ये सी एल ऊपर से नीचे हो जाएगा और ये एच जो है ऊपर चला जाएगा। इसका मतलब यहाँ पे सी टू एक्सिस नहीं लग रही है। अब इसमें हम प्लेन को अप्लाई करेंगे। प्लेन को यदि हम अप्लाई करते हैं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे प्लेन का भी सेटअप नहीं बैठ पा रहा है, क्योंकि प्लेन जो है यदि मैं ऐसा लगाऊँगी तो इन दोनों से कोई रिलेशन प्लेन का नहीं आ पा रहा है। तो अब हम देख सकते हैं कि जो एच ए है, यदि हम ये वाला प्लेन लगाएँ इस पेंसिल से इस जगह पे, तो आप देख सकते हैं एक तो इसको बाइसेक्ट कर रहा है, प्लस दूसरी चीज़ एच ए जो है वो सी एल के साथ सिस है और एच बी जो है वो सी एल के साथ ट्रांस है। इसका मतलब सिस ट्रांस रिलेशन आ रहा है, इसका मतलब ये Diastereotopic होंगे। सिमिलरली इस वाले मॉलिक्यूल की बात करेंगे, यहाँ पे हम सी टू अप्लाई करके देखेंगे। सी टू हम देखेंगे तो सी एल नीचे आ जाएगा और एच ऊपर चला जाएगा, इन दोनों में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, दोनों हाइड्रोजन ही हैं, तो इसलिए सी टू यहाँ पे अप्लाई नहीं हो रही है।
जब हम इसके अंदर प्लेन ऑफ सिमेट्री अप्लाई करते हैं, यदि हम यहाँ पे अप्लाई करें तो इन दोनों हाइड्रोजन पे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, और यदि हम यहाँ पे अप्लाई करते हैं प्लेन ऑफ सिमेट्री को तो ये बाइसेक्ट हो रहे हैं, बाइसेक्ट हो रहे हैं, इसका मतलब ये डाइस्टीरियोटॉपिक होंगे। और यदि हम दूसरे क्राइटेरिया से भी देखें तो ये इसके साथ सिस है और एच बी जो है सी एल के साथ ट्रांस है, देयरफॉर ये दोनों क्या होंगे, डाइस्टीरियोटॉपिक। नाउ अब हम नेक्स्ट मॉलिक्यूल की बात करेंगे। यहाँ पे हमने एक और मॉलिक्यूल लिया है, यहाँ आप देख सकते हैं यदि मैं इस पे सी टू अप्लाई करती हूँ तो सी टू आप देखेंगे कि सी एल जो है ऊपर है वो नीचे हो जाएगा और एच जो है वो ऊपर चला जाएगा। इसका मतलब यहाँ पे भी सी टू अप्लाई नहीं हो रही है, सी टू एबसेंट है। फिर हम यहाँ पे एक प्लेन लगा रहे हैं, ये मैंने एक प्लेन दिखाया है, देख सकते हैं आप, ये वाला, ये वाला। तो आप देख सकते हैं एच सी और एच ए जो है रिफ्लेक्शन बना रहे हैं, एच बी और एच डी भी रिफ्लेक्शन बना रहे हैं। इसका मतलब एच सी और एच ए जो है इनेंशियोटॉपिक होंगे, एच बी और एच डी भी इनेंशियोटॉपिक होंगे। अब रही बात एच सी की और एच सी और एच डी की, आप देख सकते हैं एच सी जो है वो सी एल के साथ सिस है और एच डी जो है वो ट्रांस है। इसका मतलब ये दोनों क्या हो गए, Diastereotopic. सिमिलरली एच ए जो है सी एल के साथ सिस है और एच बी जो है वो ट्रांस है। इसका मतलब ये दोनों भी क्या हो गए आपके, डाइस्टीरियोटॉपिक। नाउ हम अब नेक्स्ट एग्जाम्पल की बात करेंगे। नेक्स्ट एग्जाम्पल में आप देखिए, इसमें यदि हम देखें तो सी टू एक्सेस अप्लाई करेंगे, सी टू एक्सेस अपन अप्लाई करेंगे, इसको घुमाएंगे, इसको हम ऐसे रोटेट करेंगे तो आप देख सकते हैं जब रोटेट करेंगे तो जो C S three above the plane है ये इधर आएगा तो बिलो the plane हो जाएगा और ये सी एस थ्री उधर जाएगा तो बिलो the plane हो जाएगा। एच एच रिप्लेस भी होंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ऊपर नीचे दोनों सेम है, तो हमारी जो सिमेट्री है वो बिल्कुल बदल जाएगी, तो इसलिए इसके अंदर सी टू एबसेंट है। लेकिन यदि हम यहाँ से एक प्लेन लगा दें ये वाला, तो आप देख सकते हैं ये दूसरे को रिफ्लेक्ट कर रहे हैं और ये भी एक दूसरे को रिफ्लेक्ट कर रहे हैं। इसका मतलब ये दोनों क्या होंगे, इनेंशियोटॉपिक। और ये प्लेन इन दोनों को बाइसेक्ट कर रहा है, इसका मतलब यहाँ पे सी टू एबसेंट है और प्लेन जो है इसको बाइसेक्ट कर रहा है, देयरफॉर ये दोनों क्या हो जाएंगे, डाइस्टीरियोटॉपिक। अभी हम नेक्स्ट एग्जाम्पल की बात करें, यहाँ थोड़ा सा मॉडिफाई हो गया है, ये अबव the plane है और ये वाला जो सी एस थ्री है ये बिलो the plane है। तो यदि हम इसके अंदर सी टू अप्लाई करेंगे तो ये सी एस थ्री इधर आ जाएगा, तो ये बिल, आ, अब बिलो the plane था तो यहाँ अबव the plane हो जाएगा और ये सी एस थ्री उधर चला जाएगा, जब घुमाएंगे उल्टा हो जाएगा तो ये बिलो the plane आ जाएगा। कहने का मतलब है जो नेक्स्ट मॉइटी मिलेगी हमको बिल्कुल सेम मिलेगी, इसका मतलब सी टू यहाँ पे अप्लाई हो रही है, इसका मतलब ये Homotopic है। Now next molecule की हम बात करें, यहाँ आप देख सकते हैं ये मॉलिक्यूल है, ये अबव the plane, ये बिलो the plane, ये अबव the plane और ये बिलो the plane. जब हम इसमें सी टू अप्लाई करेंगे तो ये एम ई इस जगह आ जाएगा, ये एम ई इस जगह आ जाएगा। ये P H above the plane था, जब इधर आएगा तो बिलो the plane, और ये बिलो the plane था, इधर आएगा तो अबव the plane, मतलब इसमें सी टू अप्लाई हो रही है। सी टू अप्लाई हो रही है, इसका मतलब एम ई एम ई भी Homotopic है और पी एच पी एच भी Homotopic है। इसी तरह से हम नेक्स्ट मॉलिक्यूल की बात करेंगे यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं इसमें भी क्या है, ये पीएच अबव द प्लेन और ये पीएच भी अबव द प्लेन. जब हम सी टू अप्लाई करेंगे तो ये दोनों बिलो द प्लेन हो जाएंगे, तो हमारा मॉलिक्यूल चेंज हो जाएगा। तो देयरफॉर हम इसमें एक प्लेन अप्लाई करेंगे। प्लेन अप्लाई करेंगे हम तो आप देख सकते हैं दोनों एक दूसरे की मिरर इमेज बना रहे हैं, इसका मतलब ये दोनों इनेंशियोटॉपिक है। और सिंस ये इसको बाइसेक्ट कर रहा है, इसका मतलब एच ए और एच बी जो है वो Diastereotopic है। इसी तरह से हम दूसरे एग्जाम्पल की बात करेंगे। यहाँ पे यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि ये दो हाइड्रोजन है और ये दो पीएच है, हमें पीएच के बीच में रिलेशन निकालना है। तो हमने इसमें सी टू अप्लाई करी, सी टू अप्लाई करेंगे तो ये वाला पीएच यहाँ आ जाएगा और ये पीएच यहाँ चला जाएगा। इसका मतलब ये क्या हो गए, Homotopic. इनमें कोई चेंज नहीं आया, अपनी जगह से सेम चेंज वही जगह पे आ गए, means C two is applied, so therefore it is homotopic. Similarly इस एग्जाम्पल की हम बात करेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं कि ये एक मॉलिक्यूल है जिसमें ये अबव द प्लेन है, ये बिलो द प्लेन है, ये अबव द प्लेन है और ये बिलो द प्लेन है। हम इसमें सी टू अप्लाई कर रहे हैं इस तरह से, ओके, जस्ट ऐसे सेंटर से। तो ये मॉलिक्यूल जो है घूमेगा जब तो ये इधर आ जाएगा, बिलो द प्लेन हो जाए हो, हो जाएगा, और ये वाला जो है ये इधर आएगा तो ये अबव द प्लेन हो जाएगा और हाइड्रोजन में कोई फर्क पड़ेगा नहीं। देयरफॉर इसमें भी सी टू अप्लाई हो रही है, देयरफॉर ये भी एक Homotopic है। तो यहाँ पे जो एम ई एम ई है वो आपके Homotopic है। तो इस तरह से हम पी ओ एस और सी टू की हेल्प से पता लगा सकते हैं कि आपके जो पेयर्स हैं वो Homotopic हैं, हेट्रोटॉपिक हैं, Enantiotopic हैं या Diastereotopic हैं। तो आप इसकी अच्छे से प्रैक्टिस करिए और फिर मैं आपको इसके कुछ एग्जाम्पल्स और शेयर करूंगी ताकि आप उनकी अच्छे से प्रैक्टिस कर सकें। Thank you.